नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, 2025 में Bihar विधानसभा चुनाव होने वाला है, जिसकी तैयारी अभी से ही तमाम राजनीतिक दलों की ओर से शुरू कर दी गई है। इसी क्रम में बता दें कि मुख्यमंत्री nitish kumar 15 दिसंबर से एक बार फिर Bihar यात्रा पर निकलने वाले हैं। सीएम की यह यात्रा प्रशासनिक और राजनीतिक रूप से अहम होने वाली है। सरकारी स्तर पर इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। मुख्य सचिव अमृत लाल मीणा ने इसको लेकर सभी विभागों के आला अधिकारियों के साथ बैठक की। इसमें उन्होंने बताया कि CM Nitish की यात्रा की रूपरेखा क्या होगी। तो इसी क्रम में बता दें कि जिस तरह से मुख्यमंत्री nitish kumar एक बार फिर से अपनी यात्रा की शुरुआत करने वाले हैं, तो उसे लेकर के तमाम राजनीतिक नेताओं की ओर से प्रतिक्रियाएं भी आ रही है। इसी क्रम में बता दें कि आरजेडी सुप्रीमो lalu prasad yadav आज Delhi के लिए रवाना हो गए। दरअसल वे अपने निजी कारणों से Delhi गए हैं। ऐसे में पटना एयरपोर्ट पर मीडिया कर्मियों से वे मुखातिब हुए। इस दौरान मुख्यमंत्री nitish kumar की यात्रा को लेकर के lalu prasad yadav से सवाल किया गया, लेकिन इस दौरान Lalu Yadav ने पत्रकारों के सवालों का जवाब नहीं दिया और वे सीधे-सीधे निकल पड़े। कुल मिलाकर देखा जाए तो मुख्यमंत्री nitish kumar की जो यह यात्रा शुरू हो रही है, तो इसके बाद विपक्ष की ओर से लगातार जो विवाद है वो शुरू हो गए हैं। इधर जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री nitish kumar की 15 दिसंबर से प्रस्तावित Bihar भ्रमण के दौरान जहां सात निश्चय 1 और 2, जल जीवन हरियाली एवं अन्य महत्वपूर्ण कार्यक्रमों की प्रगति की जानकारी लेंगे, वहीं सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों से संवाद भी करेंगे। इसके अलावा योजनाओं की जमीनी समीक्षा भी करेंगे। इसको लेकर राज्य सरकार ने अपने स्तर से तैयारी शुरू कर दी है। इस बीच मालूम हो कि CM nitish kumar की यह 15वीं Bihar यात्रा होगी। इसके लिए राज्य सरकार 225 करोड़ रुपए खर्च करेगी। बजट के लिए पिछले सप्ताह आयोजित राज्य कैबिनेट की बैठक में मंजूरी दी गई थी। इसके पहले बता दें कि मुख्यमंत्री nitish kumar 14 बार राज्य के दौरे पर निकल चुके हैं। आखिरी बार उन्होंने 2023 में समाधान यात्रा की थी। बता दें कि nitish kumar ने 2005 में Bihar चुनाव से ठीक पहले पहली बार राज्य की यात्रा पर निकले थे। इनके उस टूर का नाम न्याय यात्रा था, जिसने Lalu Yadav की पार्टी राजद की सत्ता से विदाई कर दी थी। मुख्यमंत्री nitish kumar ने अब तक अलग-अलग वजह और मकसद से Bihar की 14 यात्राएं की है। उन्होंने 2009 के लोकसभा चुनाव से पहले विकास यात्रा की। पार्टी के अच्छा प्रदर्शन करने के बाद जून में धन्यवाद यात्रा पर गए। फिर 2010 के Bihar विधानसभा चुनाव से पहले दिसंबर में प्रवास यात्रा की ताकि जनता के सामने अपनी सरकार का रिपोर्ट कार्ड पेश कर सके। इसके बाद उनके यात्रा का दौर लगातार जारी रहा। इधर लोकसभा चुनाव 2014 के झटके से उबरकर nitish kumar ने उस साल नवंबर में संपर्क यात्रा शुरू की और Bihar के हर जिले में पहुंचे। Bihar में 2015 में महागठबंधन सरकार बनने के बाद CM Nitish ने सात निश्चय लागू किया और उसका असर देखने 2016 में निश्चय यात्रा पर निकले। फिर 2017 में वह समीक्षा यात्रा, 2019 में जल जीवन हरियाली यात्रा, 2021 में समाज सुधार यात्रा और 2023 में समाधान यात्रा पर निकले थे। तो वहीं अब जब Bihar विधानसभा का चुनाव नजदीक आ गया है, अगले साल ही 2025 में ही होने वाला है, तो उसकी तैयारी मुख्यमंत्री nitish kumar ने 2024 में ही शुरू कर दी है और एक नई यात्रा पर निकल पड़े हैं। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार लोगों का समर्थन एक बार फिर से मुख्यमंत्री nitish kumar को मिल पाता है या फिर नहीं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।